आपको खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है समोसा मैं आपके समोसे का आलू बन सकता हूँ पर मैं तो आलू फेंग देती हूँ पेबी आपकी जो ब्लू वाली शिर्ट थी ना वो प्रेस करते हूँ मुझसे जल गई क्या ओ नो अच्छा ठीक है तुम टेंशन मदलो मेरे पास सेम दूसरी है हाँ बेबी मुझे बता था इसलिए तो उसका कपड़ा काट के इस पे लगा दिया जिन्दगी एक है और तलबगार दो जां अकेली मगर जांके हकदार दो दिल बता पहले किसका करूं हक अदा एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा इस तालब को मैं कैसे तोड़ूं जफर किसको अपना मैं आलत क्यों ही कैसे तुछे बताओं मैं परवत बदर बदर के राज बिताओं मैं पुछो जरा पुछो क्या हाल है हाल मेरा बेहाल है कोई समझ न पाए क्या रोग सताए कोई जाए जर घूंद के लाए मैं जाने कहां दिल लिखो गया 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 एक करप उसका घर एक करप मैं तड़ा तेरी निगाह से ऐसी शराब पी मैंने किपिर नहोश का दावा किया कभी मैंने वो और होंगे जिन्हें मौत आ गई होगी निगाह यार से पाई है जिन्द की मैंने इसलिए हम तुमारे गुनाओं का हिसाब आज नहीं फिर कभी मांगेंगे रामो जी हुजूर अब तुम लोग चौदी साब के साथ शिकार पूर लोट जाओ अब तो जमींदार जी हमको जीने नहीं देंगे हुजूर अब तुम्हें कुछ नहीं होगा चौदी साब जान चुके हैं कि हम कलेक्टर ही नहीं कुछ और भी हैं वैसे इस दफ्तर के ही नहीं हमारे घर के दर्वाजे भी तुमारे लिए हमेशा खुले रहेंगे चूदी साभी ने अपने साथ शिकार पूर ले जाईए मुझे तुम्हारी नसीहत याद रहेगी कलेक्टर साथ चौदी नसीहती नहीं यह मुलाकात भी याद रखना जरूर जान से भी प्यारा मुझे को मेरा दिल है उसके बिना एक पल भी चीना मुश्किल है जान से भी प्यारा मुझे को मेरा दिल है उसके बिना एक पल भी जीना मुश्किल है कब मेरी कब क्या दर्द है दर्द बड़ा बे दर्द है कब मुझे को अचाई कब मुझे को रलाई कोई चाई जर ढूंड के लाई ने जान कहा दिल हो गया मुझे नीन दिन आए नीन दिन आए नीन दिन आए मेरा मतलब है कि समझ गए हम तुहारा मतलब हम वो क्लेक्टर नहीं जिनका फूग मारकर तबादला किया जा सकता है क्लेक्टरी तो हम शौक से करते हैं रोजी रोटी के लिए नहीं दिल्ली तक बात महशूर है कि राजपाल चुहान के हाथ मेरतंबाकू का पाइप और जेब में अस्तीफा रहता है जिस रोज हम इस कुर्सी बैट का इंसाफ नहीं कर सकेंगे उस रोज हम इस कुर्सी को छोड़ देंगे समझ गए चौदरी अच्छे इज़त की है तुमने मेरी नौकरों के सामने नौकर पालना है तो मालिक बनना सीखो जमीनदारी करनी है तो जमीनदारों से दिल पैदा करो गरीब और मजदूर से लड़ने वाला ना मालिक होता है और नहीं जमीनदार इस दफ्तर में हमारा पहला दिन है इसलिए हम तुमारे गुनाहों का हिसाब आज नहीं फिर कभी मांगें तुमारे घर पे गल्स भी आती हैं क्या? गल्स मतलब मेरे सिस्टर की जो दोस्तें वो आती है मैं भी आ सकती हैं क्या? ज़गा जहां भी हो जैसी भी हो उसे वहीं जाके मारूंगा अच्छा सुनो कभी भी मेरी बातों का बुरा लगे तो समझ लेना गल्ती सिर्फ और सिर्फ मेरी नहीं तुम्हारी है मुझे नीम दिन ना आए मुझे चैन ना आए मुझे नीम दिन ना आए मुझे जाए जारा घून दिखके लाए मैं जाने कहा दिल खो गया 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 आए घमे जिन्दगी कुछ तो दे मश्वरा एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा मैं कहा जाओं होता नहीं पैसला एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा सुनी जी आपके लिए गरम दूद लेके या फिर थंडाई चलेगा अरे वाँ आज हैलो प्रमाईश क्या बात है ज्यादा खुश होने के जरूरत नहीं है वो तो मम्मी ने बोला था कि पती साप की तरह होता है तो मुझे लगा साप को दूद पिलाने से मुझे पुनने लगेगा आयोग मादा तो मर जाओंगा उसके दर से उठा तो किधर जाओंगा मैं कड़ा चोड़ दूंगा तो मर जाओंगा उसके दर से उठा तो किधर जाऊंगा मैं कदाद सोड़ दूँगा तो मर जाऊंगा सख्त मुश्किल मैं हूँ क्या करूँ ऐ खुदा एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा इस तालुक को मैं कैसे तोड़ू जफर किसको अपना मैं किसको छुड़ू जफर इस तालुक को मैं कैसे तोड़ू जफर किसको अपना हूँ मैं किसको छोड़ू जफर मेरा दोनों सरिष्टा है नजदीक का एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा एग में जिन्दगी कुछ तो दे मश्वरा एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा एक तरफ बाम पर कोई गुल पाम है एक तरफ मैं है दिले बादा ओ जाम है दिल का दोनों से है कुछ न कुछ वास्ता एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा मुझे नेंद न आए नेंद न आए नेंद न आए मुझे न आए मुझे चैन न आए कोई चाए जर धूंड के लाए न जाने कहा दिल खो गया मुझे नेंद न आए मुझे चैन न आए